दासता है ये वक्त के मारे बदनसीब की दासता है ये वक्त के मारे बदनसीब की किसमत किसी की इस तरह बिगडे न या खुदा यूसुफ की जिन्दगी का ये सच्चा है वाक्या यूसुफ की जिन्दगी का ये सच्चा है वाक्या दासता है ये एक गरीब की वक्त के मारे बदनसीब की सुनिये सिहाली गाओं में यूसुफ का था मुकाम जे पी नगर जिले में था उसका बड़ा ही नाम पाबंद था नमाज का वो शखस दोस्तो करता था नेक काम वो हर वक्त दोस्तो रुखसाना उसकी बीवी भी खिदमत गुजार थी करती थी सबर रात दिन वो दीनिदार थी सबसे बड़ी थी घर में वो थी सबसे होश यार आने से उसके सारे घर में आ गई बहार रुखसाना और यूस्फ थे दोनों ही खुश मिजार पुदरत ने था अता किया किरिदार ला जवाब पुदरत ने था अता किया किरिदार ला जवाब दासिता है ये एक घरीब की वक्त के मारे बदनसीब की दोनों को शौक था बड़ा रोजे नमाज का दिल से लगा के रखते थे पुर्यान को सदा जिकरे खुदा से उनके लब ठकते न थे कभी ईमान की शमा दिल में जलती थी हर घड़ी इज़त तो खूब थी मगर दौलत न पास थी मिलने की मालु जर उन्हें कोई न आस थी घम को छुपा के दिल में वो जीते थे बदनसीब रोते थे अपने हाल पे घुट घुट के वो गरीब शिक्वा गिला किसी से वो करते न थे कभी रूठी हुई थी जाने क्यों उनसे हर खुशी रूठी हुई थी जाने क्यों उनसे हर खुशी दासता है ये एक गरीब की वक्त के मारे बदनसीब की खुद्दार थे वो दोनों ही मुफलिस जरूर थे बच्चे भी थे पढ़े लिखे और बाश उर थे बच्चों ने तंग दस्ती में शिक्वा नहीं किया जैसा भी वक्त पे मिला खुश हो के खा लिया मेहनत से कर रहे थे वो अपनी गुजर बसर तै हो रहा था जिन्दगी का बस युही सफर अमीद थी उन्हें के दिन बदलेंगे एक रोज फजले खुदा से वो मुफलिस संभलेंगे एक रोज किसमत में था लिखा हुआ कुछ और दोस्तों आगे हुआ क्या कीजिए अब गौर दोस्तों आगे हुआ क्या कीजिए अब गौर दोस्तों दासता है ये एक गरीब की वक्त के मारे बदनसीब की निकला जो दिन तो काम पर हर रोज की तरह लेकर खुदा का नाम वो घर से निकल पड़ा हर बात से था बेखबर वो शखस बेकुसूर तकदीर में लिखा हो जो होता है वो जरूर है घम भरी ये दासता यूसुफ घरीब की बिगडी कहानी इस पदर उस बदनसीब की शादी को चंद साल भी गुजरे न थे अभी सब कुछ भी खरके रह गया ऐसी हवा चली हालात की गिराफ्त से मजबूर हो गया वो शखस एक पाउं से माजूर हो गया वो शखस एक पाउं से माजूर हो गया दासता है ये एक गरीब की वक्त के मारे बदनसीब की अब गोर से सुनो जरा आगे का वाप्या वो शखस काम करने के पाबिल नहीं रहा अब घर का बोज बीवी के कांधों पे आपड़ा करती थी मुफल सी में भी वो सब का हप अदा ये सोचती थी कैसे मैं अब घर चलाऊंगी किस तरह लड़कियों की मैं शादी रचाऊंगी रातों को जाग जाग के करने लगी वो काम थी फिकर मंद शोहर की जानिब से नेक नाम इस कश्म कश्म जिन्दगी होने लगी बसर चलता था खर्च घर का अल्लाह के नाम पर चलता था खर्च घर का अल्लाह के नाम पर दासता है ये एक गरीब की वक्त के मारे बदनसीब की गुजरे जो चंद रोज तो ये माजरा हुआ यूसुफ भी धीरे धीरे बीमार हो चला अल्लाह इंतिहान की आई ये क्या घरी तंग दस्ती में मुसीबत ये कैसी आपड़ी बस पेट काट काट के लादी थी वो दवा पढ़कर नमाज मांगती रहती थी वो दुआ दिन रात काम करने से कमजोर हो गई हाएर बद नसीब की तकदीर सो गई किसको सुनाए अपना घम किस से कर गिला उसके नसीब का यही शायद था फैसिला दासिता है ये एक घरीब की वक्त के मारे बद नसीब की लड़की हुई जवान तो परिशान वो हुए शादी के वास्ते कुछ पैसे जमा किये हाला तो मुफल सी के थे जिस तरह हो सका लड़की करिश्त ढूंड कर उसका निकाह किया अलपिस्ता फिर गुजर गए बस यूँ ही चंद साल रुखसान को धरात दिन शोहर का ही मलाल कहती थी या खुदा मेरा ना इमतिहान ले शोहर को दे शिफा भले थी मेरी जान ले है तेरे बाद बस मुझे शोहर का आसरा शोहर बगएर कैसे मैं जी पाओं भी भला शोहर बगएर कैसे मैं जी पाओं भी भला दासिता है ये एक गरीब की वक्त के मारे बदनसीब की था इमतिहा का वाक्त और मुश्किल की थी घड़ी दुश्वारियों में कट रही थी उसकी जिन्दगी एक एक रुपीया जोड़ के करती थी वो इलाज यूसुफ का मर्ज हो गया एक रोज ला इलाज तकदीर आगे जाने क्या क्या दिन दिखाएगी क्या थी खबर मुसीबत उस पर ये आएगी खुद भी बिमार हो गई वो कुछ दिनों के बाद बहते थे अश्क आँखों से करती थी रब को यार ये सोचती थी कैसे मैं अपना करूँ इलाज घर में है दो बिमार और पैसा नहीं है पास दासिता है ये एक गरीब की वक्त के मारे बदनसीब की दिल में ये बात सोचके चुप चाप रह गई खामोश होके दुख सारे रुखसान सह गई बीमारी जो छुपाई तो अंजाम ये हुआ बस मर्ज धीरे धीरे और उसका बढ़ गया यूसफ ने फिर किसी तरह बरजा लिया उधार रुखसान की आयादत को सब आए रिष्टेदार पिसमत का जो लिखा है वो चलता नहीं कभी तकदीर पे किसी का बस चलता नहीं कभी यूसफ ने तो इलाज में कोई कमी न की रुखसान पिर भी लेकिन ना ठीक हो सकी रुखसान पिर भी लेकिन ना ठीक हो सकी का सिता है ये एक घरीब की वक्त के मारे बदनसीब की बीमारी में भी फिकर था शोहर का दोस्तो आगे का माजरा जरा अब घौर से सुनो माबाप का ही था फकत बच्चों को आसरा रो रो के मांगते थे वो मा के लिए दुआ रुखसान के बगैर घर सारा उदास था टलता नहीं है दोस्तो तकदीर का लिखा मन्जूर था खुदा को जो आखिर वही हुआ ना काम आसकी दवा ना आसकी दुआ एक रोज सब से नाता अपना वो तोड़के रुखसान बस चली गई दुनिया को छोड़के रुखसान बस चली गई दुनिया को छोड़के तासता है ये एक घरीब की वक्त के मारे बदनसीब की रुखसान क्या गई घर की प्रौन अप चली गई सोचा न था किसी न जो आखिर हुआ वही बच्चों के सर से ममता का साया भी उठ गया सब कुछ भी खर गया चली ये कौन सी हवा यूसुफ ने अपने घम को तो दिल में छुपा लिया अश्कों ने सारा दर्द का पिस्सा सुना दिया बच्चों से ये कहा जरा हिम्मत से काम लो अब सबर कर लो और बस अल्लह का नाम लो पढ़के पुरान करना तुम अल्लह से ये दुआ रुखसाना के लिए हो बस जन्नत का दर खुला रुखसाना के लिए हो बस जन्नत का दर खुला दासिता है ये एक गरीब की वक्त के मारे बदनसीब की यूसुफ का था सहारा जो वो भी चला गया घम को छुपाया दिल में और बस सबर कर लिया ता उमर जेलिता रहा वो शखस सारे घम घमगीन दिल था रहती थी हर वक्त आखनम नहला के लाश को लगे दफनाने दोस्तों लेकर जनाज़ चल दिये दफनाने दोस्तों उसने किया घरीबी में शोहर का हक अदा आला मुकाम खुल दो में देगा उसे खुदा लोगों ने उसकी लाश को बस कर दिया दफन रुखसान अबद नसीब का पेस्ता हुआ खतम रुखसान अबद नसीब का पेस्ता हुआ खतम दासिता है ये एक घरीब की वक्त के मारे बद नसीब की यूसुफ बेचारा बद नसीब अब तन हा रह गया बीवी के घम में और भी कमजोर हो गया दुख दर्द बाटने को अब कोई न आएगा अब हाल अपने दिल का वो किसको सुनाएगा मजबूरी बेबसी की ये पहली मिसाल है किसमत पे उस गरीब की सब को मलाल है लब हैं खामोश और दिल में हैं हजारों गम कोई भी उसके दर्द को करना सके का कम गुजरेगी किस तरह से अब यूसफ की जिन्दगी इतने भी गम किसी को मालिक न दे कभी जासता है ये एक गरीब की वक्त के मारे बदनसीब की झाल प्रशब की जासता है झाल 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 झाल